Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट के बारे में बात करेंगे जिसे आप एज अ श्रब और एज अ वाइन यानी कि बेल की तरह और झाड़ी की तरह दोनों तरह से ग्रो कर सकते हैं। ये है Yellow Jasmine, जिसको पीली चमेली भी कहा जाता है। 16 फरवरी को यानी 16 फेब को हमें पहली कली दिखाई दी पौधे पर, जो कि बहुत अच्छा लगा देखकर, क्योंकि ये प्लांट हमने रेनी सीज़न में लिया था और आपसे शेयर भी किया था, इसको रिपोर्ट करना भी शेयर किया हुआ है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। और फिर थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर हमने इसकी जनवरी में की थी, जो कि करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप इसमें स्प्रिंग सीज़न में अच्छी सी फ्लावरिंग पा सकेंगे। तो देखिए उसका रिज़ल्ट आप देख ही सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो हमारा छोटा सा प्लांट है, पहली बार आया है हमारे गार्डन में और पहली बार में ही सीज़न में इसने हमें फ्लावरिंग दे दी है। तो ये प्लांट आप ज़रूर लीजिए, बहुत कम केयर मांगता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग दे देता है। हर लीफ नोड पर इस पर कलियां बनती हैं, यानी कि जहाँ जहाँ से पत्तियां निकलती हैं वहाँ वहाँ पर इसमें इस तरह से कलियां आती हैं और पूरी जो इसकी ब्रांच है वो पूरी फूलों से भर जाती है, तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो अभी हमारा प्लांट छोटा है, लेकिन फिर भी इसने बहुत ज़्यादा फूल दिए हैं, जो कि आखिर तक आप देख ही पाएंगे। तो हमने इसमें फर्टिलाइज़र कब ऐड किया था? एक बार हमने जब इसको रिपोर्ट किया तब फर्टिलाइज़र ऐड किया, यानी रेनी सीज़न में, और उसके बाद हमने इसको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया और ग्रोथ करने दी। फिर क्या हुआ, जो सर्दियाँ होती हैं वो डोरमेंट पीरियड होता है, यानी कि कोई ज़्यादा ग्रोथ इसमें नहीं होती है। तो फिर जनवरी आती है, क्योंकि स्प्रिंग सीज़न में इसको फ्लावरिंग करनी होती है, तो जनवरी में हमने इसमें एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र थोड़ा सा ऐड किया था। वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि अब इसे नेक्स्ट मंथ से फ्लावरिंग स्टार्ट करनी थी तो थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड करना ज़रूरी था। और देखिए रिपोर्टिंग के बाद एक बार और फर्टिलाइज़र ऐड करने में ही हमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग मिल गई है। और अब हम इसमें कोई फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करेंगे। गर्मियाँ शुरू होते ही, यानी कि अप्रैल में लगभग जब तेज़ गर्मी शुरू हो जाएंगी तो गुड़ाई करके थोड़ा सा खाद और इसमें दे देंगे और फिर पूरी गर्मियाँ इसको ऐसे ही रहने देंगे। और फिर से जब रेनी सीज़न ख़त्म होने वाला होगा तब इसमें एक बार गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट ऐड कर देंगे गुड़ाई करके। और फिर ये हमें फिर से जनवरी में जो हमने अभी थोड़े दिन पहले काम किया वो फिर से शुरू करके फिर हमें ये नेक्स्ट ईयर फ्लावरिंग दे देगा। साल में एक बार ही फूल देता है, वो आपके यहाँ के मौसम पर डिपेंड करता है। जैसे हमारे यहाँ फरवरी में ये फूल दे रहा है, कहीं कहीं पर ये मार्च में, कहीं कहीं पर ये अप्रैल में फूल देता है। तो आप परेशान बिल्कुल मत होइए, थोड़ी सी केयर कीजिए अपने प्लांट की और आपको अच्छी फ्लावरिंग मिल जाएगी। धूप इसको अच्छे से दीजिए, कम से कम तीन से चार घंटे की धूप हर फ्लावरिंग प्लांट को, जो कि पेरिनियल प्लांट होते हैं, पूरे साल रहते हैं, उनको ज़रूरी होता है।
तो तीन से चार घंटे की धूप बहुत रहती है और ये हमारे यहाँ पर फुल डे सनलाइट में रखा रहता है। अब गर्मियाँ जब आएंगी तो थोड़ा ग्रीन नेट के नीचे इसको रख देंगे जिससे कि ज़्यादा हीट ना पड़े, लेकिन इससे ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। अगर आप इसको खुले में रखना चाहते हैं गर्मियों में तो इसके साथ कुछ और प्लांट्स भी रखिए। प्लांट्स को जब गर्मियों में एक साथ आप रखते हैं तो ज़्यादा हीट नहीं लगती है और ईजिली वो सर्वाइव कर जाते हैं, चाहे कितनी भी ज़्यादा हीट हो। और ग्रीन नेट अगर आपके पास नहीं भी है तो भी आप कोई चुन्नी या चादर का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे जो दोपहर की तेज़ धूप होती है वो प्लांट्स पर ना लगे। तो वो तो गर्मियाँ आने पर हम आपसे शेयर करेंगे ही इस टॉपिक पर वीडियो। तो इस पौधे के बारे में हमने आपको धूप के बारे में बताया है, फर्टिलाइज़र के बारे में बताया है, नमी। नमी आप जब सॉइल इसकी तैयार करें उसमें ट्वेंटी परसेंट सैंड यानी रेत ज़रूर मिलाएं किसी भी प्लांट में। उससे क्या होता है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनता है, वेल ड्रेन सॉइल बनती है, तो क्या होगा, ओवर वाटरिंग नहीं होगी। तो इसीलिए आप हल्की ही नमी दें, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें। हल्की सी सॉइल को स्क्रैच कीजिए जब भी आपको पानी देना हो पौधों में, तो उसमें आप देख लेंगे कि इसमें नमी है तो उस दिन आप पानी नहीं दीजिए। गर्मियों में तो हम रोज़ ही इसमें पानी दिया करेंगे, लेकिन सर्दियों में आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखिए, यानी कि अगर आपको बिल्कुल भी इसमें नमी दिखाई देती है तो उस दिन आप पानी बिल्कुल भी ना दें, नेक्स्ट डे वाटरिंग करें। तो ओवर वाटरिंग से बचाइए प्लांट को, बस इन बातों का ध्यान रखना है, आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग मिल जाती है। अब इसको ग्रो कैसे करना है, आप इसको कटिंग से ईजिली ग्रो कर सकते हैं। अगर ये प्लांट आपको कहीं लगा हुआ दिखता है तो आप फरवरी में यानी स्प्रिंग सीज़न में इसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं, या फिर अगर फरवरी में नहीं ग्रो कर पाए कर पाए हैं क्योंकि कहीं कहीं पर फ्लावरिंग हो रही होती है तो कोई कटिंग नहीं देना चाहता है, तो आप रेनी सीज़न में इसकी कटिंग लगाइए और इसको प्रून भी रेनी सीज़न में आप कर सकते हैं। उससे क्या होगा, रेनी सीज़न के समय फ्लावरिंग नहीं कर रहा होता तो प्लांट पर ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो रेनी सीज़न में आप इसकी कितनी भी कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं, ईजिली ग्रो हो जाएगा और हम भी ग्रो करके आपको ज़रूर शेयर करेंगे। अगर आप इसको प्रून करते रहते हैं टाइम टू टाइम यानी कटिंग करते रहते हैं तो आप इसको बुश की तरह चला सकते हैं। और अगर आप इसको प्रूनिंग नहीं करते हैं तो हल्का सा पिंच ज़रूर कर दीजिए, उससे क्या होगा, इसमें न्यू ग्रोथ होती है पिंचिंग करने से, तो उससे नई शाखाएं आएंगी, ज़्यादा फ्लावरिंग होगी और जितनी ज़्यादा शाखाएं होंगी उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। इस बात का ध्यान रखिए, हम आपको सभी प्लांट्स में शेयर करते हैं। तो ये प्लांट बहुत से लोगों ने नहीं देखा होता, ये इतने खूबसूरत फूल। तो आज ये वीडियो में हमें यही शेयर करना था कि बहुत खूबसूरत फूल है, आप इसको ज़रूर ग्रो कीजिए, कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और नर्सरी में ये आपको फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ में ईजीली मिल जाएगा अपने अपने यहाँ के अकॉर्डिंग। बाकी कोई क्वेरी है तो ज़रूर पूछिए। Thank you.